आज मैं थोड़ा सा जल्दी उठाओ क्योंकि आज मैं बाहर जा रहा हूँ आज हित्रो एरपोर्ट में जा रहा हूँ क्योंकि आज मुझे अपने कस्टमर्स को रेसीव करने जाना है आज मैं आज मैं ब्रस कर रहा हूँ और थोड़ी सी अभी चाय रख रहा हूँ क्योंकि सुबह सुबह मुझे चाय पिए बिना नहीं चलता कहीं भी जाओं पहले उठी तो पहले चाय रखता हूं तो गाइस हम टाटा चाय पीते हैं जो कुछ इस तरह की है इसमें पत्ति आती है और बहुत ही खुश्पुदार चाहिए और हाँ शुगर हम ब्राउन ही उस करते हैं क्योंकि वह हेल्दी होती है अच्छी होती है वाइट से बहुत ही बहुत ही बहुत होती है चाय रेडी हो चुकी है चलो थोड़ी सी चाय पी लेते हैं बस इतनी सी चाहत पीता हुए और बहुत ज्यादा नहीं पीता बस थोड़ी बहुत चाहिए बस इतनी कोई आदप नहीं है चाहिए लेकिन बाहर निकल से पहले थोड़ी बहुत चाहिए पी लेता हुए और वहां से आदने के बाद सु गाइस बने रही दिएगा हमारे वीडियो में हम यहां से पूरी जर्णी आपको दिखाएंगे आए दोस्तों चाही पीते हैं चाही पीने के बाद नहादे के फ्रेश होगे इसना क्योड़ चपने रहे हैं को अब रिड़ी हो चुका हुआ है चलो चलते हैं अब चलते हैं जूते बेते तैंके तो गाइस यह हमारी लगजरी तो गाइस जाने के लिए हम रोग रेडी हो चुके है अभी प्लाइट का अराइवल टाइम है हमें हाफ टैन लेकिन आगे पुछा हो सकता है लेकिन बिट्विन टू हावर्स अब वहां पहुंच जाएंगे तो गाइस चलते हैं हमारी स्ट्रीट का कुछ नजारा यह सा है रैनिंग भी हो रही आज और लगता है कि आज बारिस होने वाली है पुरा दिन लेकिन गाइस देखते हैं रास्ते में किस तरह करें बारिस होने वाली होने वाली है अभी कड़ी बन साड़ाट बच चुके है पॉर्णिंग के यहां पर यूके में और आज तो वेनस दे है तो मुझे नहीं लगता कि इतने ट्राफिक भी रास्ते में बिलेगी कि कभी कभी बहुत दिक्कत हो जाती है ऐन्टाइम करें में कि ट्राफिक बहुत रहते हैं कभी कभी बहुत रहती है तो गाइस बने रिजेगा नहीं थोड़ा सा फ्यूल लेता हूं उस्टैसन यहीं बाजू ही है हमारे बहूत करीब है तो गाइस बने लेएगा आखिक फ्यूल ले लिया है हमने और अब हम निकल रहे हैं चुलो अब बिना देरी किये यहां से चलते हैं अभी कहीं भी स्टॉप नहीं करना है कर दो गंटा या उससे कम ड्राइव करके वहां पर पहुंचना है मैं यूट्यूब में किस तरह आया क्यों आने का फैसला किया उसके बारे में मैं एक पूरी वीडियो बनाओंगा और आपके लिए और पूरी जांकारी दूँगा कि मैं यूट्यूब में किस तरह आया क्योंकि मैं थोड़ा बहुत केमेरा शाय हूँ लेकिन फिर भी मैंने कुछ अलग करने का फैसला किया तो गाइस बने रहेगा पूरी जर्णी हम आपको दिखाते हैं कि क्या हाल है कि इस तरह का है मोटरवे पर और एर्पोर्ट पर तो गाइस बने रहेगा गाइस ट्राफिक क्लियर हो चुका है यह देखिए बस इस तरह चलता रहेगा थोड़ी बहुत ट्राफिक आएंगी और वापस क्लियर हो जाएगी क्योंकि जिदिने भी ट्रक्स लोडी अलग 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 एक्जिट से देखो इस तरह अलग अलग एक्जिट्स में निकल जाएंगी तो उसकी वज़ा से कम हो जाएंगी और कोई-कोई एक्जिट आए कोई-कोई जोइन होगी मोटरवे पर तो मोटरवे का नजरा इस तरह का है अभी मोटरवे 15 है एक्जिट को प्रोस कर चुके है जो ओक्सपोर्ड की ओर जा रही है तो गाइस अभी भी आदी मंजिल बाकी है यहां से और बेधन में तो लगता है कि आज बारिश का ना तहीं है नहीं कई और वही बारिश भी रही थी लेकिन फिलाल बारिश तो नहीं है लेकिन पोसिबिलिटी 80-90 परसंट है अभी अप्ग्रेट किया है यह स्मार्ट मोटर वे है कि आप मिसिशन थी गाद सकते हैं यह मिनिम्म आप कि आप सिट अपर नहीं जा सकते हैं यह मिनिम्म आप लिथे यह यह का यूल को इसमीज में आप प्लाइपी टाइपर है और हम वक्ते बोच जाएंगे वहाँ मत लेकिन आपको में रिटन में कस्टमर के साथ अपने प्रेसंजर के साथ आपको में नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि बहुत से कस्टमर से जो अलाउड नहीं करते हैं यह पॉलिसी के खिलाप की है तो हम यह नहीं कर सकते हैं लेकिन जी हाँ जब तक हम सोलो होंक रहेंगे अब आपको सारी चीज़े इंपोमेशन देते रहेंगे वीडियो के जरी है झाल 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 प्रश्योंते हैं लो जी यह बारिश शुरु होंके एक्सपक्टेड यह तो होना ही था और at least सारी वेकल्स हो रही है और फ्लाइट लेंड़ है माई फ्रेंड अभी जस्ट मिनिट अगो लेंड हो चुका है फ्लाइट लेकिन कोई परेशानी की बात नहीं है क्योंकि क्योंकि बास यहां से बहुमें दस्कंडर मिन दोर्ट तो गाइस एक जगा पर यहां पर हमने पार्ट कर दी है इस तरह है जगा तो गाइस बने रहिएगा अभी हम कोल का इंतेजार करते हैं क्या होता है कोल आने के बाद हम उन्हें पिक अप करेंगे और फिर वापस घर के और चल देंगे और वीडियो का एंड हम घर जाके करेंगे दोस्तों और आगे कुछ अगर इसा है तो दिखाएंगे लेकिन और सकता है कि वो उसके बाद की वीडियो माइए क्यूंकि अभी वीडियो बहुत ही लंबी हो चुकी है मेरे दुस्तों तो गाइस लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन की गंटी दबा दीजिएगा थेंक्यू वेरी मच्छ कि अगया है तो फाइनले एक गाइस हम आ चुके है कि कस्टॉपर को ड्रूप कर दिया हूं के घर पे और अब मैं बुट्स में जा रहा हूं यहां से क्यूंकि मुझे कुछ क्रिम्स लेना है वहां से और फिर वापस घर पर चला जाओंगा तो गाइस इस तरह का रहा है सफर क्योंकि मैं आगे और कुछ शूट नहीं कर पाया उसके लिए माफी चाहता हूं आप से तो गाइस मैं यहां पर आ गया हूं गुट्स में प्रूट्स प्रूट्स रॉप अवाल हिए अपर डाइज कम आप अपर आपकी यहां पर नर्चानी चालोक आपक अपर में आपका अपर नापक अपर अपर नापक ले गए राव नियर पर नापक है है तो गाइस यहां पर हम अपने उबलोग का एंड करते हैं अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल सपोर्ट के लिए चैनल के सपोर्ट के लिए लाइक कर जीगा शेट कर जीगा और खासतर पर सब्सक्राइब कर दिजीगा गाइस थैंक यू वेरी मच थैंक यू फर वोचिं झाल